हिंदू धर्म में साधु संतों की लंबी परंपरा रही है। साधुओं की इस परंपरा में कुछ पुरुष नागा साधु भी होते हैं। Kumbh Mela होने पर हर जगह नागा साधुओं की चर्चा होती है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता होगा कि नागा साधु केवल पुरुष नहीं बल्कि महिलाएँ भी नागा साधु होती हैं। यह महिला नागा साधु कम ही नजर आती हैं। कुछ खास दिनों में ही यह लोगों के सामने आते हैं। आपको बता दें कि आमतौर पर ऐसे साधु Kumbh मेले जैसे खास आयोजनों में ही देखने को मिलते हैं। हिंदू धर्म में इन नागा साधुओं का विशेष महत्व है, क्योंकि बहुत तपस्या करने के बाद ही उन्हें नागा साधु की उपाधि मिली थी। उनके नियम भी बहुत सख्त हैं। नागा साधुओं में केवल पुरुष ही नहीं बल्कि महिलाएँ भी शामिल हैं। पुरुष नागा साधुओं के विपरीत महिला नागा साधु नग्न होकर नहीं रहती हैं। वह केसरिया रंग के सिले हुए वस्त्र धारण करती हैं। पुरुषों की तरह ही उनके भी बाल लंबे होते हैं। वह भी भस्म लगाती हैं, माथे पर तिलक लगाया जाता है। वह कपड़े पहनती हैं, लेकिन उन्हें केवल एक कपड़ा पहनने की अनुमति होती है। इसे गेंटी कहते हैं। Ashram की अन्य Sadhvi महिलाओं को माता के रूप में नागा साधु कहा जाता है। नागा साधुओं का जीवन बहुत कठिन होता है। घोर तपस्या करने से ही उन्हें यह पद प्राप्त होता है। लंबे बाल, जले अंग और हाथ में एक छड़ी के साथ नागा साधु बनना उतना आसान नहीं है जितना लगता है। महिला नागा साधुओं के लिए भी यह प्रक्रिया काफ़ी कठिन होती है। वह कई साल जंगलों और पहाड़ों में बिताते हैं और तपस्या करते हैं। वह जीवित रहते हुए भी पिंडदान और केशवन करते हैं। सामान्य जीवन में पाई जाने वाली बहुत सी चीज़ों को त्याग करने के बाद ही उन्हें अपने गुरु से महिला नागा साधु की उपाधि प्राप्त होती है। महिला नागा साधु आम लोगों से काफ़ी दूर रहती हैं। उनका उद्देश्य भगवान की पूजा करना है, इसलिए वह Kumbh या Mahakumbh पर्व के दौरान ही आम नागरिकों के सामने नदी के पवित्र जल में स्नान करने आते हैं। समाज में नागा साधुओं के प्रति काफ़ी आकर्षण है। नर और मादा नागा साधुओं के रंग रूप में ज़्यादा अंतर नहीं होता है। इसके साथ ही अन्य नागा साधुओं की तरह ही इन्हें भी घोर तपस्या करनी पड़ती है। Asal news bureau report.